जय हिंद दोस्तों, हमारा बिहार में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 10 जुलाई 2021 और 10 जुलाई 2021 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF download करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए हमारा बिहार HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF मिल जाएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, बिहार में पहली बार किस जिला में 100% टीकाकरण लक्ष्य को पूरा करने के लिए बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में टीका वाली नाव का संचालन शुरू किया गया है? तो यह दोस्तों मुजफ्फरपुर जिला में किया गया है। ठीक है, डी ऑप्शन सही हो गया। और इसे मुजफ्फरपुर के कटरा प्रखंड में शुरू किया गया है। इसका उद्घाटन सिविल सर्जन विनय कुमार शर्मा ने किया है। टीकाकरण के लिए राज्य में इस तरह का पहला एवं अनोखा प्रयोग किया जा रहा है। अब दोस्तों नाम आया है मुजफ्फरपुर का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो मुजफ्फरपुर जो है दोस्तों ये तिरहुत प्रमंडल में आता है। ठीक है, और दोस्तों अगर बात किया जाए तिरहुत प्रमंडल का, तो ये क्षेत्र जो हरा कलर का एरिया का जो क्षेत्र देख रहे हैं यही है तिरहुत प्रमंडल, जिसके अंतर्गत पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर और वैशाली जिला आता है। मुजफ्फरपुर का स्थापना 1875 में हुआ है और उसके बाद इसका क्षेत्रफल है 3172 वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या है 48,01,062 व्यक्ति, जनसंख्या घनत्व 1514 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। साक्षरता दर है मुजफ्फरपुर का 63.43% और लिंगानुपात है 900 महिला प्रति 1000 पुरुष। यहाँ का प्रमुख नदी बूढ़ी गंडक और बागमती है। और यहाँ प्रमुख मिट्टी जो पाया जाता है यहाँ पे खादर या नवीन जलोढ़ मिट्टी अधिकतर पाया जाता है। और प्रमुख फसल यहाँ का धान, गेहूँ, मक्का, लीची और आम हो गया। प्रमुख उद्योग चीनी मिल, दवा उद्योग, गैस रिफिलिंग प्लांट हो गया। बिहार का आर्थिक राजधानी बोला जाता है मुजफ्फरपुर को। मुजफ्फरपुर के शाही लीची को GI tag मिला हुआ है और लीची अनुसंधान केंद्र मुजफ्फरपुर में है। और मुजफ्फरपुर में 1908 में खुदीराम बोस को फांसी हुई थी, जो कि सबसे कम उम्र के क्रांतिकारी थे। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने 1908 में किंग्सफोर्ड के गाड़ी पे बम फेंका था। ठीक है, और 1856 में मुजफ्फरपुर जेल में लोटा विद्रोह हुआ था। 1866 से 1886 के नील खेतिहारों के बिहार में विद्रोह का प्रमुख क्षेत्र चंपारण और मुजफ्फरपुर था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में राज्य में पटना से बेतिया सड़क मार्ग को कौन सी नई राष्ट्रीय राजमार्ग अधिसूचित किया गया है? तो एक नया NH बनाया गया है जो कि 139W इसका नाम रखा गया है, NH 139W।
ए ऑप्शन इसका सही हो गया। इस सड़क के नेशनल हाईवे के रूप में अधिसूचित होने से पटना से वैशाली, केसरिया, अरेराज की दूरी कम हो जाएगी। पर्यटन और पुरातत्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थलों से पटना की दूरी भी कम होगी। बिहार में राष्ट्रीय उच्च पथों की लंबाई विगत वर्षों के दौरान क्रमशः बढ़ती गई है। 2005 से के 3537 किलोमीटर से 2019 में 5358 किलोमीटर हो गई है NH की लंबाई। और 2005 से 2019 के बीच बिहार में 1821 किलोमीटर अतिरिक्त राष्ट्रीय उच्च पथ बनने, जिसमें सर्वाधिक 1059 किलोमीटर का निर्माण जो हुआ है 2010 से 15 के बीच हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में किस कृषि अनुसंधान संस्थान के द्वारा आलू का बीज विकसित किया गया है? ठीक है, तो दोस्तों पहले आलू का कंद रोपा जाता था, आलू को ही काट कर रोपा जाता था, ठीक है। लेकिन पटना में स्थित केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र ने आलू का बीज विकसित किया है, ठीक है। तो इसका बी ऑप्शन सही हो गया, केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र पटना। और कंद के बजाय अब आलू बीज से उगाया जाएगा। और केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र पटना ने ट्रू पोटैटो सीड, जिसको शॉर्ट में TPS नाम दिया गया है, तो नामक इस नई तकनीक को विकसित किया है। और आलू के इस बीज के प्रयोग से किसानों की लागत घटने के साथ साथ पैदावार में 20 से 30% की बढ़ोतरी देखी गई है। इस नई तकनीक के सफल परिणामों को देखते हुए केंद्रीय आलू संस्थान शिमला ने भी 92T27 के नाम से इसे मान्यता दिया है। और अब इस बीज को केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र पटना के द्वारा किसानों को उपलब्ध कराया जाएगा। तो दोस्तों कृषि से संबंधित प्रश्न आया है, तो चलिए कृषि से संबंधित कुछ करंट अफेयर्स रिवाइज कर लेते हैं। तो कृषि के तकनीक को किसानों के खेतों में पहुंचाने के लिए कृषि विभाग के द्वारा बिहार के पटना जिला में 46 फार्म स्कूल खोले जाएंगे। बिहार के गया जिला में तसर रेशम के कीट और लाह दिखाई दिया है। बिहार कृषि विश्वविद्यालय भागलपुर के द्वारा काला अमरूद विकसित किया गया है। अमेरिका का कोलोराडो राज्य ने मधुबनी की मिथिला नेचुरल को अमेरिका में मखाना बेचने की अनुमति दी है। राष्ट्रीय लीची अनुसंधान केंद्र मुजफ्फरपुर में गंडकी योगिता, गंडकी लालिमा और गंडकी संपदा लीची की नई प्रजाति विकसित की गई है। जम्मू कश्मीर सरकार ने बिहार के आम और लीची की खेती को प्रोत्साहित करने का फैसला किया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत बिहार को केंद्र के द्वारा कितनी राशि दी गई है? तो 17 करोड़ रुपया। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। राज्य में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंतर्गत 28 करोड़ 48 लाख रुपया खर्च किए जाएंगे, जिसमें से 17 करोड़ दिए गए हैं केंद्र के द्वारा। और यह धनराशि मछली पालक और इससे जुड़े लोगों को प्रोत्साहित करने में खर्च किया जाएगा।
नेक्स्ट है, हाल ही में world youth rapid chess tournament की भारतीय टीम में बिहार के किस खिलाड़ी का चयन हुआ है? तो मरियम फातिमा और रेयान मोहम्मद। तो सी ऑप्शन सही हो गया, उपयुक्त दोनों। एक दो दिन पहले का न्यूज है जिसमें रेयान मोहम्मद के बारे में हमने बताए थे जिनका चयन अंडर 10 में हुआ है, और फिर से एक महिला टीम में एक महिला का चयन हुआ है, ठीक है, जो कि मरियम फातिमा है। इनका जो चयन हुआ है अंडर 16 में हुआ है, ठीक है। तो बिहार से दो खिलाड़ियों का चयन हो चुका है अंतर्राष्ट्रीय स्तर के world youth rapid chess tournament के लिए। तो सी ऑप्शन सही हो गया। मरियम फातिमा का चयन अंडर 16 गर्ल्स कैटेगरी में हुआ है, जबकि रियान मोहम्मद का चयन अंडर 10 कैटेगरी में हुआ है। यह रियान मोहम्मद का पहला विश्व स्तरीय टूर्नामेंट है, जबकि मरियम 2019 में इससे पहले भी हिस्सा ले चुकी है। अगला प्रश्न है, बिहार के किस अस्पताल में आई बैंक खोलने की घोषणा की गई है? तो NMCH Patna में इसको खोला जाएगा। नालंदा मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में शीघ्र ही आंखों का बैंक खोला जाएगा। यहाँ कार्निया प्रत्यारोपित कर दृष्टिबाधित लोगों की आंखों में रोशनी लौटाई जाएगी। अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2021-22 के बजट के अनुसार राज्य का कुल व्यय कितना अनुमानित किया गया है? तो राज्य का कुल खर्च 2,18,302.70 करोड़ रुपया, ठीक है। A option इसका सही हो गया। कुल स्कीम व्यय 1,00,518.86 करोड़ रुपया है, जबकि कुल स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय 1,17,783.84 करोड़ रुपया है, ठीक है। तो कुल बिहार के कुल खर्च को दो भागों में बांट दिया गया है, स्कीम व्यय और स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय, ठीक है। तो इन दोनों को ऐड करने से आ जाएगा 2,18,302.70 करोड़ रुपया, जो कि बिहार का कुल खर्च अनुमानित किया गया है। अगला प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में राज्य में बैंकों की कुल कितनी नई शाखाएं खोली गई है? तो 177, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो गया। अनुसूचित व्यावसायिक बैंकों की तुलना में प्राइवेट बैंकों ने अधिक योगदान किया है, क्योंकि इन 177 में से 110 शाखाएं इनके द्वारा ही खोली गई है। भारतीय स्टेट बैंक सहित सर्वाधिक सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की 48 नई शाखाएं खुली। वहीं लघु वित्त बैंकों और भुगतान बैंकों की संयुक्त रूप से 19 शाखाएं खोली गई। नई खुली 177 शाखाओं में से 40.1% ग्रामीण क्षेत्र में खोली गई है। महानगरीय क्षेत्र में 13.6%, शहरी क्षेत्र में 22.6% और अर्ध शहरी क्षेत्र में 23.7% शाखाएं खोली गई है। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन के तरफ। तो पहला प्रश्न था, हाल ही में बिहार में स्थित किस रिजर्व में गिद्धों के संरक्षण की योजना बनाई गई है? तो Valmiki Nagar tiger reserve, A option सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, उड़ीसा के पारादीप से असम के नुमालीगढ़ तक 1640 किलोमीटर लंबाई में गैस पाइपलाइन बिछाई जानी है, इसमें कितने किलोमीटर क्षेत्र बिहार का पड़ता है? तो लगभग 200 किलोमीटर, बी ऑप्शन सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया ए और बी।
आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में केंद्र में नवनियुक्त बिहार के मंत्री RCP Singh को कौन सा मंत्रालय दिया गया है? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में फ्लिपकार्ट ने बिहार के कितने शहरों में digital platform Flipkart wholesale app की शुरुआत की है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों अब आ गया है क्विज के रिजल्ट का समय। तो दोस्तों 9 जुलाई 2021 का करंट अफेयर्स का क्विज है, जिसका रिजल्ट में प्रथम स्थान पे सुकन्या जी आए हैं, दूसरे स्थान पे मुकुल कुमार है और तीसरे स्थान पे हैं कौशल कुमार। इन तीनों को बहुत बहुत बधाई। और दोस्तों आप भी अगर क्विज ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HB quiz, ठीक है, और चैनल को ज्वाइन कीजिए जिसका नाम है क्विज क्लब, ठीक है। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में करंट अफेयर्स का क्विज पोस्ट किया जाता है, जिसमें बिहार, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय तीनों सेक्टर से प्रश्न को शामिल किया जाता है, जिससे आपका करंट अफेयर्स का रिवाइज भी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको यह करंट अफेयर्स का वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। साथ ही दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं जल्दी फिर एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार।